नमस्कार, हमासानध हैल्थ टिप्स में आप सभी का स्वावत है स्वाद और सिहत के लिए आप आलू तो खाते ही होगे लेकिन हर बार आप आलू को बिना चिलके के ही खाने के लिए यूजह करते हैं लेकिन क्या आपको पदा है कि इस चिलके में छिपा है सिहत करास तो जाने आलू से जादा क्यों फाइदे मंञेश का चिलका और किन बिमारियों को ये करता है दूर आलू क्रेशिल्कों को फेगते हुए आप बहुत से पोशकत्वा को भी फेग देते हैं ये शरीमी होने वाली कई बिमारियों से बचने के लिए सहायक होता है इन छिलकों में नकेवस सेहत का खजाना चुपा होता है बलकि ये वेट लॉस और हाई बीपी जैसे कई बिमारियों में लाबकारी होता है आलू में अच्छी खासी मातरा में पोटेशियम पाया जाता है और ये विटामी सी से भी भरा होता है पोटेशियम ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में हेल्प करता है इसके छिलके को धोक और आप इसे सबजी की तरह खाए ये आलू के छिलका सहीद बना कर खाए आलू के छिलके मेटबॉलिज्म को सही रखने में मददकार है एक्सपर्स की माने तो आलू के छिलके खाने से नर्व्स को मजबूती मिलती है अगर आप आईरन की कमी से जूज रहे हैं तो बाकी सबजीों के साथ आलू के छिलके खाना बहुत फायदी मन रहेगा और यदि खून की कमी भी रहती है तो आपको इसके छिलके को खाने में प्रयोग करना चाहिए ये एनिमया को भी ठीक करने में कारगर है आलू के छिलके में भरपूर मात्रा में विटामिन B3 पाया जाता है विटामिन B3 ताकत देने का काम करता है इसके अलावा इसमें मौझूद नैसें कारबूस को एनरजी में कनवर्ट करता है हमारी डाइट में फैबर के कुछ मात्रा जरूर होनी चाहिए एक और जहां आलू में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है वहीं इसके चिलके में भी अच्छी मातरा में fibers होते हैं ये digestive system को भी boost करने का काम करता है आलो के चिलके फाइबर से भरी होते हैं जब हिने चिलके सहीद बनाया जाता है तो ये केबल कार्बोहइडरी नहीं देता बल्कि fiber भी मिलता है इनके छिलके को आप किसी भी रूप में प्रयोग कर सकते हैं फाइबर अधिक होने से ये लंबे समय तक पेट को भरा भी रखता है ये मेटबॉलिक राइट को भी बढ़ाने में कारगर होता है इसे खाने से नर्व्स को मजबूती मिलती है आँखों के नीचे अगर काला घेरा बन गया हो या धूब के कारण चहरा सावला पड़ गया हो तो आलो के छिलके को पीस कर उसका रस निकाल कर चहरे पर लगाते रहें तो आपका काला पन दूर हो जाएगा